kidney के मरीजों को अपने आहार में कई सारे बदलाव करने होते हैं। उन्हें हमेशा इस बात का ध्यान रखना होता है कि उन्हें अपने आहार में क्या लेना चाहिए और कितनी मात्रा में लेना चाहिए। लेकिन आज हम आपको इस बात की जानकारी देने वाले हैं कि kidney के मरीजों को रात के आहार में क्या लेना चाहिए। हमारी आज की वीडियो बहुत खास है, इसलिए इसको जानने के लिए आपको हमारी इस वीडियो को अंत तक देखना होगा ताकि आपको भी ये पूरी जानकारी मिले और आप हमारी इस वीडियो को कम से कम 10 लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि आपके अपने इस जानकारी से वंचित ना रह जाएं। Hello and welcome to our YouTube channel Kidney Failure Treatment presented by KARMA AYURVEDA, जहां आज हम आपको बताएंगे kidney से जुड़ी ज़रूरी जानकारी। आज हम kidney के मरीजों को रात के आहार में क्या लेना है इस बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का विषय और जानते हैं कि kidney के मरीजों के रात के आहार की जानकारी। kidney के मरीजों को रात के समय हल्का खाना ही खाना चाहिए क्योंकि रात के आहार को डाइजेस्ट करना थोड़ा मुश्किल होता है। इसके अलावा kidney के मरीजों को रात के आहार में तोरी की रस वाली सब्जी खानी चाहिए या फिर टिंडे की रस वाली सब्जी खानी चाहिए। अगर kidney के मरीज चाहें तो रात में धुली मूंग दाल भी खा सकते हैं या जिन kidney के मरीजों को अरहर दाल खाना अलाउड है वो अरहर दाल भी खा सकते हैं। रात के समय चावल का सेवन बिल्कुल ना करें और दही भी नहीं खाना चाहिए। सब्जी और गेहूं के आटे की बनी पतली रोटी खानी चाहिए। और सबसे ज़रूरी बात, रात के समय खाना कम ही खाएं तो ठीक है और इसके बाद कम से कम 20 मिनट टहलना ज़रूरी है। तो इस तरह का खाना kidney के मरीजों को रात के समय खाना चाहिए। अगर आपकी kidney में कोई भी समस्या है तो इसको अनदेखा न करें और अगर आप अपनी kidney के लिए इलाज लेना चाहते हैं तो आयुर्वेदिक इलाज सबसे सुरक्षित है, क्योंकि आयुर्वेदिक इलाज में आपकी kidney को किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होता। आयुर्वेदिक इलाज पूरी तरह प्राकृतिक है जो अपना काम पूरा प्राकृतिक तरीके से करता है। अगर आप kidney के लिए सबसे अच्छा आयुर्वेदिक उपचार चाहते हैं तो इसके लिए आप KARMA AYURVEDA से संपर्क कर सकते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ और मैं फिर आऊँगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।